दोस्तों, मार्केट जब स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में चल रहा होता है और लगातार बुलिश कैंडल बना के अपट्रेंड को कंटिन्यू कर रहा होता है तो अपट्रेंड के दौरान आपको तीन बुलिश कैंडल देखने के लिए मिलता है और ये तीनों बुलिश कैंडल की ओपनिंग नीचे होता है और क्लोजिंग ऊपर होता है और नेक्स्ट कैंडल की ओपनिंग गैप अप होता है, बट मार्केट यहाँ पर धीरे धीरे करके डाउनफॉल करते हैं और फर्स्ट ग्रीन कैंडल की नीचे एक big bearish red candle close करते हैं। और जैसे ही मार्केट में इस तरह का चार कैंडल का फॉर्मेशन बनते हैं तो मार्केट में इसे bullish three line strike candlestick pattern कहते हैं। जब भी मार्केट में इस तरह का चार कैंडल का फॉर्मेशन बनते हैं तो मार्केट में बुलिश सेंटीमेंट का संकेत मिलते हैं और मार्केट अपट्रेंड को कंटिन्यू करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी bullish three line strike candlestick pattern market में बनने का पीछे साइकोलॉजी के साथ साथ आपको सही से ट्रेड करना सिखाऊंगी। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशनल होने वाला है, तो आप वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखते रहिए। वीडियो के माध्यम से अगर आपको कुछ सीखने के लिए मिलता है तभी आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Bullish three line strike candlestick pattern जब मार्केट अपट्रेंड में चल रहा होता है तब आपको देखने के लिए मिलता है। ये candlestick pattern market uptrend को कंटिन्यू रखेगा इस चीज का संकेत देता है। इस candlestick pattern में आपको तीन बुलिश कैंडल देखने के लिए मिलता है जो हर एक कैंडल की ओपनिंग नीचे होता है और क्लोजिंग ऊपर होता है। और नेक्स्ट कैंडल एक बिग बियरिश रेड कैंडल देखने के लिए मिलता है जो फर्स्ट ग्रीन कैंडल की नीचे क्लोज देते हैं। ये candlestick pattern trend continuation pattern है। आइए अभी हम समझते हैं bullish three line strike candlestick pattern market में बनने का पीछे साइकोलॉजी क्या है और आप कैसे ट्रेड कर सकते हैं। जब मार्केट स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में चल रहा होता है तो लगातार प्रोफेशनल ट्रेडर मार्केट में बाई करके पोजीशन को कैरी करके ऊपर लेके आ रहा होता है और मार्केट जैसे ही एक ओवर वैल्यू लेवल पर जाके पहुंचता है तो यहाँ पर बहुत सारा प्रोफेशनल ट्रेडर प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए सोचता है और जैसे यहाँ पर ओवर वैल्यू लेवल पर बहुत सारा पोजीशन एग्जिट करते हैं तो मार्केट में अचानक से एक बिग बियरिश रेड कैंडल का फॉर्मेशन बनते हैं और जो भी ट्रेडर यहाँ पर एक पुल बैक का इंतजार कर रहा था वो ट्रेडर को यहाँ पर एक पुल बैक देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर फिर वो प्रोफेशनल ट्रेडर धीरे धीरे बाई करना शुरू करते हैं और मार्केट अप ट्रेंड को कंटिन्यू करते हैं। तो अगर आपको अप ट्रेंड के दौरान इस तरह का bullish three line strike candlestick pattern अगर आपको देखने के लिए मिलता है और मार्केट अगर एक पुल बैक लेते हैं, अगर किसी ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेते हैं और एक बुलिश कंफर्मेशन कैंडल का फॉर्मेशन बना देते हैं तो आप इस बुलिश कंफर्मेशन कैंडल पर बाई पोजीशन बना सकते हैं और इस रेड कैंडल की नीचे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और 1:5 रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से आप टारगेट लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ में आया है कैसे मार्केट में bullish three line strike candlestick pattern को ट्रेड करना है। अगर इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ सीखने के लिए मिला है तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching guys.